बच्चों, आज हम कक्षा बारा की व्यष्टी अर्थसास्त्र के अंतरगत अध्याय पांच बाजार संतुलन का अध्यान करेंगे, तो आईए हम इस अध्याय की सुरुवात करते हैं बाजार संतुलन एक ऐसी स्थिती होती है, जहां पर बाजार में फर्म एवं उब्भोकताओं के मद किसी एक निश्चित मूले पर सहमती अस्थापित हो जाती है इसका अर्थ या है कि इस सहमती मूले पर जिसे हम संतुलित मूले भी कहते हैं फर्म किसी वस्तू की उतनी ही मात्रा विक्रे करने को तयार होता है जितनी मात्रा क्रेता क्रे करने को तयार होता है अन्य सब्दों में यह कहा जा सकता है कि बाजार पूर्ती बाजार मांग के बराबर हो जाती है ऐसी स्थिती में बाजार में कोई भी उत्पादन सेस नहीं बसता है और फर्म एवं क्रेता दोनों ही विचलित नहीं होना चाहते हैं जितनी मात्रा एक संतुलित मूले पर जभी बाजार मांग बाजार पूर्ती से अधिक होती है तो उस उस्थिती को अधी मांग की इस्थिती कहते हैं जैसे यदि बाजार में प्रचलित मूले पर किसी वस्तू की मांग सो इकाई है किन्तु उसकी पूर्ती साथ ही काई है तो इस इस्थिती को अधी मांग की इस् तो ऐसी इस्थिती को अधि पूर्ती की इस्थिती कहते हैं जैसे यदि किसी प्रशलित मूले पर वस्तु की बाजार पूर्ती सोई काई हो किन्तु उसकी मांग साथ ही काई हो तो ऐसी इस्थिती को अधि पूर्ती की इस्थिती कहते हैं पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में संतुलन की इस्थिती को 0 अधि मांग एवं 0 अधि पूर्ती के रूप में जाना जाता है किन्तु जब कभी बाजार में बाजार पूर्ती एवं बाजार मांग एक दूसरे के बराबर ना हूँ तो कीमतों में परिवर्तन की प्रवित्ती पाई जाती है और बाजार अपने को संतुलित करने का प्रयास करती है इस संबंध में क्लासिकल अर्शास्त्री एडम इस्मित की मानिता रही है कि जब कभी बाजार में असंतुलन उत्पन होता है तो पूर्ण प्रतियोगी बाजार में अद्रिस से हाथ द्वारा बाजार में पुना संतुलन अस्थापित किया जाता है यह अद्रिस से हाथ ही मांग एवं पूर्ती की शक्ती होती है यह अद्रिस सेहाथ अधी मांग की स्थिती में कीमतों में व्रिद्धी एवं अधी पूर्ती की स्थिती में कीमतों में कमी करता है अता क्लासिकल अर्षसास्र की माननिता रही है कि अद्रिस सेहाथ के द्वारा बाजार में पुना संतुलन अस्थापित हो जाता है बाजार संतुलन जबकी फर्म की संख्या इस्थिर हो बाजार संतुलन के निर्धारण में मांग तथा पूर्ती की शक्ती एक साथ कारे करती है यदि मांग अथवा पूर्ती में से किसी एक में अथवा दोनों में परिवर्तन हो जाए तो संतुलित कीमत एवं संतुलित मात्रा दोनों में परिवर्तन देखने को मिलता है यहाँ पर बाजार संतुलन की व्याख्या उसी स्थिती में की जा रही है जबकी बाजार में फर्म की संख्या इस्थिर हो रेखा चित्र में DD बाजार मांग वक्र एवं SS बाजार पूर्ती वक्र को व्यक्त करता है एक पूर्ण प्रतियोगी बाजार में संतुलन की स्थिती कैसे अस्थापित होती है इसे रेखा चित्र द्वारा इसपष्ट किया गया है बाजार मांग वक्र उस मात्रा को दर्साता है जिसकी मांग विभिन्य मूल्यों पर उभोकता करने का एक्षुक है इसी प्रकार बाजार आपूर्ती वक्र वह वक्र है जो वस्तू की उस मात्रा को दर्साता है जिसकी पूर्ती फर्म विभिन्य कीमतों पर करने का एक्षुक है। रेखा चित्र में जिस बिंदु पर बाजार मांग वक्र एवं बाजार पूर्ती वक्र एक दूसरे का प्रतिक्षेदन करते हैं वहीं पर संतुलित कीमत ओ पी इस्टार एवं एक संतुलित मात्रा ओ क्यू इस्टार निर्धारित होता है। यदि बाजार मूल किसी समय ओ पी इस्टार से बढ़कर ओ पी टू हो जाए तो ऐसी स्थिती में वस्तु की बाजार पूर्ती ओ क्यू इस्टार से बढ़कर ओ क्यू टू हो जाती है। जबकि वस्तु की मांग ओ क्यू इस्टार से कम होकर ओ क्यू वन हो जाती है इस स्थिती में बाजार में अधि पूर्ती देखने को मिलती है। इसी प्रकार यदि मूल ओ-पी इस्टार से कम होकर ओ-पी वन हो जाए तो बाजार पूर्ती ओ-क्यू इस्टार से कम होकर ओ-क्यू वन हो जाती है जबकि मांग ओ-क्यू इस्टार से बढ़कर ओ-क्यू वन हो जाती है ऐसी इस्थिती को अधी मांग की इस्थिती कहते हैं। रेखा चित्र में इस पश्ठ है कि केवल O P इस्टार कीमत एवं O Q इस्टार मात्रा पर ही बाजार संतुलन अस्थापित होता है। अन्य था अन्य किसी भी मूल्य पर या तो बाजार में बाजार मांग बाजार पूर्ती से अधीक है अथवा बाजार पूर्ती बाजार मांग से अधीक है। यह दोनों ही इस्थिती बाजार असंतुलन की इस्थिती को दर्साता है। बाजार मांग एवं बाजार पूर्ती की समानता केवल संतुलित मुल्य पर होती है जिसे ओपी श्टार द्वारा दर्साया गया है। रेखाचितर में ओपी श्टार से अधिक किसी भी कीमत पर अधिपूर्ती एवं ओपी श्टार से कम किसी भी कीमत पर अधिमांग की स्थिती होगी। स्रम बाजार में मजदूरी निर्धारण स्रम बाजार में स्रम की मांग फर्म द्वारा की जाती है जब कि स्रम की आपूर्ती घरेलू छेतर से की जाती है यहां यह इसपश्ट करना जरूरी है कि स्रम का अभिप्राय स्रमिकों द्वारा किये गए कार के घंटों से है ना कि स्रमिकों की संख्या से स्रम बाजार में मजदूरी का निर्धारण स्रम के लिए मांग तथा स्रम की पूर्ती वक्र के प्रतिक्षेधन द्वारा होती है श्रम की मांग की जाँच के लिए हम यह मान लेते हैं कि सरम उत्पाधन का अकेला परिवर्ती कारक है और सरम बाजार पूर्ण प्रतिसपर्दा में है इसका अर्थ है कि प्रतेक फर्म के लिए मजदूरी दर दी हुई है यहाँ यह बता देना आवश्चक है कि जिस फर्म के विशय में यह विशलेशन किया जा रहा है वह भी स्वभाव से पूर्ण प्रतिसपर्दी है जो लाव अधिक्तम करने के उद्देश से उत्पादन करती है। यहां यह मान कर चला जा रहा है कि उपलब्ध प्रोध्योगी की पर हरासमान सीमान उत्पादन नियम लागू होता है। लाव अधिकम करता होने के कारण फर्म सदय उस बिंदू तक स्रम का उपयोग करेगी जिस पर स्रम की अंतिम इकाई के उपयोग की अत्रिक्त लागत उस इकाई से प्राप्त अत्रिक्त लाभ के बराबर है। स्रम की एक अत्रिक्त इकाई को उपयोग में लाने के लिए अत्रिक्त लागत मजदूरी दर होती है। वह सीमान शंप्राप्त तथा सीमान उत्पादन के गुलनफल के बराबर है। इसे ही स्रम का सीमान संप्राप्त उत्पाद कहते हैं। अतह फर्म उस बिंदू तक स्रम को उप्योग में लाती है जहां स्रम का सीमान संप्राप्ति उत्पाद तथा स्रम का सीमान संप्राप्ति बराबर हो क्योंकि हम एक पूर्ण प्रतिस्पर्धी फर्म का अध्यन कर रहे हैं, सीमान्त संप्राप्ती वस्तु की कीमत के बराबर है, तथा इस इस्थिती में स्रम का सीमान्त संप्राप्ती उत्पाद स्रम के सीमान्त उत्पाद के मुल्ल के बराबर है। जब तक स्रम के सीमान्त उत्पाद का मुल मजदूरी दर से अधीक है फर्म स्रम की इकत्रित इकाई का उपयोग करके अधीक लाव अरजित कर सकती है और यदि स्रम उपयोग के किसी भी अस्तर पर स्रम के सीमान्त उत्पाद का मुल मजदूरी दर की तुलना में कम है तो फिर फर्म स्रम की इकत्रिक इकाई कम करके अपने लाव में वृद्धी कर सकती है दिये गए हरासमान सीमान्त उत्पाद नियम की मानिता पर मजदूरी बराबर स्रम के सीमान्त उत्पाद के मूल पर ही सदय उत्पादन करती है इसका अभिप्राय होता है कि स्रम के लिए मांग वक नीचे की ओड़ हाल वाली होती है यदी किसी मजदूरी दर पर स्रम के लिए मांग एक है अब यदी दो हो जाती है तो मजदूरी स्रम के सीमान्त उत्पाद के मूल में समानता बनाए रखने के लिए स्रम के सीमान्त उत्पाद के मूल में बृध्धी होनी चाहिए जबकि वस्तू की कीमत इस्थिर हो ऐसा तभी संभव है जब सीमान्त उत्पाद में वृध्धी हो जिसका अभी प्राय है कि स्रम की सीमान्त उत्पादक्ता के कारण कम स्रम का उपयोग किया जाए अता उची मजदूरी दर पर कम स्रम की मांग होती है जिसके परिणाम सरूप मांग वक्र नीचे की और प्रवर्ता वाली हो जाती है जब स्रम की मांग के संदर्व में व्यक्तिगत फर्मों की मांग को जोड़ दिया जाता है तो बाजार द्वारा कुल स्रम की मांग का पता चलता है दूसरी ओर जब स्रम की पूर्ती की बात की जाती है तो बाजार में स्रम का पूर्ती वक्त अग्रगामी अर्थात उपर की ओर प्रवर्ता वाली प्राप्त होती है जिसका अर्थ होता है कि उच्च मजदूरी दर पर स्रम की पूर्ती अधिक होती है जबकि निम्न मजदूरी पर स्रम की पूर्टी कम होती है। जैसा कि विदित है कि स्रम की आपूर्टी घरेलू छेतर द्वारा की जाती है। दूसरे का प्रतिक्षेदन करते हैं, वहीं पर स्रम की मजदूरी निर्धारित होती है, जिसे रेखा चित्र में व्यक्त किया गया है। दोनों की कीमतें आदी इस्थिर रहते हैं, यद्यपी इन में से एक अथवा एक से अधिकारकों में परिवर्तन होने की वज़ा से या तो पूर्ति वक्र या मांग वक्र अथवा दोनों की संतुलित कीमत तथा मात्रा को प्रभावित करते हुए विवर्तित हो सकते हैं। में विवर्तन की वज़ा से परिवर्तन देखने को मिलता है जिसे रेखा चित्र द्वारा इसपष्ट किया गया है जिस बिंदु पर बाजार मांगवक्र एवं बाजार पूर्तिवक्र एक दूसरे का प्रतिक्षेद करते हैं वहीं पर संतुलित कीमत एवं संतुलित मात्रा क रेखा चित्र में E बिंदू पर बाजार मांगवक्र DD एवं बाजार पूर्तिवक्र SS एक दूसरे को प्रतिक्षेद करते हैं जहां संतुलित मूल्य को O P एवं संतुलित मात्रा O Q का निरधारन होता है अब यदि किसी वजा से बाजार मांगवक्र दाहिनी और विवर्तित हो जाए अर्थात DD से D1 D1 हो जाए जबकि बाजार पूर्तिवक्र अपने अस्थान पर इस्थिर रहे तो बाजार में नया संतुलन E1 बिंदू पर निरधारित होता है जहां नई कीमत O P1 एवं नई मात् O Q1 निरधारित होती है यहां यह इस पच्ट रूप से देखा जा सकता है कि बाजार मांग के बढ़ जाने से अधि मांग की इस्थिति उत्पन होती है जिसकी वजा से मूल में बृद्धी देखने को मिलता है इसी प्रकार यदि बाजार मांग वक्र बाईं और विवर्तित हो जांट अर्थात मांग में कमी आ जाये और मांग वक्र D2D1 हो जाये जिबकि पूर्ति वक्र अपने अस्थान पर रहे तो उसकी वजा से संतुलित कीमत OP से कम होकर OP1 हो जाती है जिसे रेखा चित्र में देखा जा सकता है ऐसी इस्थिति में अधि पूर्ति देखने को मि बाजार में वस्तू की संतुलित कीमत एवं संतुलित मात्रा पर पूर्ति में परिवर्तन का प्रभाव भी देखने को मिलता है जिसे रेखा चित्र में इस पच्ट रूप से देखा जा सकता है बाजार मांग वक्त DD है जबकि बाजार पूर्ति SS है बाजार संतुलन E बिंदु पर निर्धारित होता है जहां मांग एवं पूर्ति वक्त एक दूसरे का प्रतिक्षेद करते हैं इस बिंदु पर संतुलित कीमत OP एवं संतुलित मात्रा OQ निर्धारित होती है इसी प्रकार यदि बाजार पूर्ती बढ़ जाए तो उसके प्रणाम सरूप नया मूल ओ पीवन एवं नई संतुलित मात्रा ओ क्यूवन दिर्धारित होती है रेखा चितर में इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है कि ऐसी इस्थिती में बाजार में अधी पूर्ती उत्पन होती है इसी प्रकार यदि बाजार मांग वक्त इस्थिरो एवं बाजार पूर्ती बाई और विवर्तित हो जाए अर्थात पूर्ती में कमी आ जाए तो उसके परिणाम सरूप संतुलित कीमत एवं मात्रा में परिवर्तन देखने को मिलता है रेखाचित्र में E बिंदु पर संतुलित कीमत एवं संतुलित मात्रा निधारित होती है जब बाजार पूर्ती वक्त बाई और SS से विवर्तित होकर SS1 हो जाती है तो नई कीमत OP से OP1 हो जाती है इसी प्रकार संतुलित मात्रा OQ से कम होकर OQ1 हो जाती है बाजार मांग एवं बाजार पूर्ती में एक साथ होने वाले परिवर्तन का संतुलित कीमत एवं मात्रा पर प्रभाव बाजार में जब मांग एवं आपूर्ती दोनों ही वक्रों में विवर्तन देखने को मिलता है तो संतुलित कीमत एवं मात्रा पर उसका प्रभावत्पन होता है ऐसी चार विभिन्य संभावना हो सकती है जबकि मांग एवं पूर्ती एक साथ विवर्ति थो रहे हों जो निम्न लिखित हैं पहला मांग एवं पूर्ती दोनों वक्रों का दाइनी और विवर्तन दूसरा मांग एवं पूर्ती दोनों वक्रों का बाई और विवर्तन तीसरा पूर्ती वक्र का बाई और एवं मांग वक्र का दाहिनी और विवर्तन और चौथा पूर्ती वक्र का दाहिनी और तथा मांग वक्र का बाई और विवर्तन पहला मांग एवं पूर्ती दोनों वक्रों का दाहिनी और विवर्तन जब बाजार में मांग एवं पूर्ती वक्र एक साथ दाहिनी और विवर्तित होते हैं तो उसके प्रणाम स्वरूप संतुलित कीमत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता जबकि संतुलित मात्रा पहले से अधिक हो जाती है इस इस्थिती को रेखा चित्र में इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है प्रारंभिक इस्थिती में बाजार मांग वक्र डीडी है जबकि बाजार पूर्टी वक्र एस एस है संतुलन की इस्थिती में E बिंदू पर संतुलित मूले OP एवं संतुलित मात्रा OQ निर्धारित होती है अब यदि बाजार मांग एवं आपूर्ती दोनों बढ़कर दाहिनी और रिवर्तित हो जाएं तो उसकी वज़ा से नया संतुलन E1 बिंदू पर निर्धारित होता है जहां संतुलित कीमत OP ही रहती है जबकि संतुलित मात्रा OQ से बढ़कर OQ1 हो जाती है या इसपश्ट है कि संतुलित कीमत पर मांग एवं पूर्ती दोनों के दाहिनी और रिवर्तित हो जाने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता जबकि संतुलित मात्रा पहले से अधिक हो जाती है ऐसा तभी संभव हो पाता है जबकि मांग एवं पूर्ती दोनों समान मात्रा में दाहिनी और विवर्तित हो, मांग एवं पूर्ती दोनों वक्रों का बाईं और विवर्तन, जब बाजार में मांग एवं पूर्ती दोनों ही वक्र बाईं और विवर्तित हो जाए अर्थाद दोनों में कमी आ जाए, तो उसके परणाम स्वरूप संतुलित कीमत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता जबकि संतुलित मात्रा में कमी आ जाती है। जबकि संतुलित मात्रा में कमी देखने को मिलती है। बृद्धी, कमी अत्वा अपरिवर्तित रह सकती है। इस इस्थिती को रेखा चित्र में देखा जा सकता है। पूर्ती वक्र का दाहिनी और तथा मांग वक्र का बाई और विवर्तन हो तो उसकी वज़ा से संतुलित कीमत कम हो जाती है। जबकि संतुलित मात्रा में बृद्धी, कमी अत्वा अपरिवर्तित रह सकती है। इस इस्थिती को रेखा चित्र में देखा जा सकता है। बाजार संतुलित पर फर्मों के निर्बाद प्रवेश एवं बहिरगमन का प्रभाव। बाजार में फर्मों की संख्या बढ़ जाती है। और फर्मों को प्राप्त होने वाला आसामानिलाब समाप्त हो जाता है। इसी प्रकार जब किसी बाजार में फर्मों को हानी हो रही हो तो कुछ फर्म बाजार छोड़कर बाहर चली जाती है जिससे फर्मों की संख्या में कमी हो जाती है आसामान निलाब एवं हानी को नियुनतम औसत लागत एवं कीमत की तुलना से समझा जा सकता है जब फर्म वस्तु का मूल उसके नियुन्तम औुसत लागत से ज़्यादा प्राप्त कर रही है तो इसे आसामान इलाब की इस्तिती कहा जाता है इसके विप्रीत यदिवस्तु का मूल नियूंतम औसत लागत से कम प्राप्त हो रहा हो तो फर्म को हानी सहनी पड़ती है अता हानी की स्थिती में फर्म बाजार से बहिर गमन करती है जबकि आसामान निलाब की स्थिती में बाजार में प्रवेस करती है दीरहकाल में बाजार कीमत सदेव नियुनतम और सतलागत के बराबर होती है एवं फर्मों को केवल सामान निलाब ही प्राप्त होता है उच्चितम निर्धारित कीमत का आशय किसी वस्तु के ऐसे मूल से है जो सरकार द्वारा बाजार में निर्धारित संतुलित मूल से कम निर्धारित किया जाता है ऐसा सामानित्या आवस्यक वस्तूं के संबंध में किया जाता है जैसे गेहूं, चावल, मिट्टी का तेल, चीनी, इत्यादी जब मांग एवं पूर्ती की शक्ति द्वारा बाजार में किसी आवस्यक वस्तू का मूल उच्च अस्तर पर निर्धारित होता है तो सरकार द्वारा उब भोकताओं को संरक्षन प्रतान करने के लिए एक उच्चतम कीमत का निर्धारण किया जाता है जो संतुलित कीमत अस्तर से कम होता है इसे रेखा चित्र में इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है जबकि मांग एवं पूर्ती क्रमसा डीडी एवं एस एस हैं जो एक दूसरे को ई बिंदू पर प्रतिक्षेत करते हैं जहां वस्तु का मूल ओपी इस्टार निर्धारित होता है सरकार द्वारा इस मूल्ड से कम एक अधिक्तम मूल्ड ओपी निर्धारित किया जाता है जिससे उस वस्तू की अधिक्तम कीमत निर्धारित कर दी जाती है इससे जादा मूल्ड विक्रेता द्वारा नहीं वसूला जा सकता है सरकार द्वारा सारजनी की वित्रन प्रणाली के अंतरगत गेहूं, चावल, चीनी, मिट्टी का तेल, आदी, आवस्चक वस्तूओं की कीमत निर्धारित कर दी जाती है जिससे की निर्धन वर्ग एवं समाज के कमजोर वर्ग के लोगों को बढ़े हुए मूल्ल से सन्रक्षन प्राप्थ हो सके और वा अपने जीवन का निर्वाह कर सके निर्धारित कीमत सरकार द्वारा जब किन ही वस्तूओं के संबंध में मांग एवं पूर्ती की शक्ती द्वारा निर्धारित मूल्ल से अधिक मूल्ल निर्धारित किया जाए तो उसे ही निउन्तम निर्धारित मूल्ल कहा जाता है ऐसा सामानित्या क्रिसी वस्तूओं के संबंध में किया जाता है जबकि किसानों को एक नियूंतम मूल प्रदान किया जाए इस बात का अस्वासन सरकार द्वारा नियूंतम समर्थन मूल द्वारा कराया जाता है जब कभी बाजार में मांग एवं पूर्ती की शक्ति द्वारा निर्धारित मूल बहुत कम हो जाए ऐसे में सरकार उत्पादकों को एक नियूंतम मूल की गारेंटी देती है जिसे नियूंतम निर्धारित कीमत द्वारा निर्धारित किया जाता है इसे रेखा चित्र में इस पश्ट रूप से देखा जा सकता है बच्चों अब तक हम लोगोंने बाजार संतुलन के अंतरगत मांग एवं पूर्ती की शक्ती द्वारा बाजार संतुलन पर पढ़ने वाले प्रभाव का धेन किया बाजार में जब मांग एवं पूर्ती वक्र में परिवर्तन होता है तो संतुलित कीमत एवं मात्रा पर उसका क्या प्रभाव पढ़ता है इसके अतरिक उच्चतम निर्धारित कीमत एवं नियुनतम निर्धारित कीमत से क्या आशे है इसकी चर्चा हम लोगों ने की आईए आप कुछ अभ्यास प्रश्ण के माध्यम से या जाने की आपने या अध्याय कितने अच्छे से समझा है अता आप इन प्रश्णों का अपनी उत्तर पुस्तिका में जवाब लिखेंगे पहला प्रश्ण बाजार संतुलन की व्याख्या कीजिए दूसरा प्रश्ण अधी मांग एवं अधी पूर्ती का क्या आश्य है तीसरा प्रश्ण उच्चितम निर्धारित कीमत एवं निर्धन एवं निम्नितम निर्धारित कीमत से क्या आश्य है चोथा जब बाजार में मांग एवं पूर्ती दोनों ही विवर्तित हो जाते हैं तो उसका संतुलित कीमत एवं मात्रा पर क्या प्रभाव पड़ता है रेखा चित्र के माध्यम से इस पश्ट कीजिए तो बच्चों या अध्याय हमारा पूर्ण होता है धन्यवान झाल पूर्ण होता है अध्याय हमारा कई तो प्रभाव पूर्ण होता है तो जाते हैं वड़ता है उसका स्थान है तो जाते हैं अध्यान